हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग Tribolium की लाइफ साइकिल पढ़ेंगे। ये Tribolium एक स्टोर्ड ग्रेन पेस्ट है। जनरली वीट, मेज़ या सेमोलिना, राइस, इन सब में पाया जा सकता है। सिस्टमैटिक पोजीशन Tribolium की है, ये आपके सामने है। ये फाइलम आर्थ्रोपोडा क्लास इंसेक्टा को बिलोंग करता है। ऑर्डर is Coleoptera, यानी बीटल है ये एक। Family Tenebrionidae, genus Tribolium and species जो हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं that is castaneum. और भी स्पीशीज होती हैं इसकी, but we are going to study castaneum. तो Tribolium कैस्टेनियम को कॉमनली रेड फ्लावर बीटल भी कहा जाता है। ये approximately three to four centimetres long होता है। आप आगे की स्लाइड में देखेंगे three to four centimetres, three to four millimetres long होता है ये। और साइड बॉडी जो होती है उसकी कर्व्ड होती है, फ्लैटिश होती है और कलर is reddish brown. इसका हेड और थॉरेक्स का अपर पार्ट माइन्यूट पंक्चर्स से कवर्ड होता है और इसके विंग्स, जिनको जो फोर विंग्स होते हैं वो हार्ड होते हैं, जिनको हम इलाइट्रा कहते हैं, उन पर पूरे विंग्स की लेंथ पर रिजेस प्रेजेंट होती हैं, रिज्ड कहलाते हैं। एंटीने बिल्कुल टिप पर लार्ज होते हैं और उन्हें हम कैपिटेट एंटीने कहते हैं, जिनमें से लास्ट थ्री सेगमेंट्स वाइडर होते हैं अपने पहले वाले सेगमेंट से। आइज रेडिश ब्लैक होती हैं कलर में। आप एंटीना के बारे में डिटेल से नेक्स्ट वीडियो में देख सकेंगे। अब यहाँ पर ये लाइफ साइकिल शो कर रखी है। देखिए ये इसके एग्स हैं। एक और फिगर है, बाद में आपको अच्छे से इनकी शेप पता चलेगी। तो these are the eggs of Tribolium. This is the larval stage, this is the pupal stage and then this is the imago और the adult. अब प्यूपा देखिए बिल्कुल क्रीमिश वाइट है कलर में, larva is yellowish, slightly yellowish in colour. तो एक कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस इसके अंदर पाया जाता है। एग्स Tribolium के पॉइंट फाइव मिलीमीटर्स लॉन्ग होते हैं। यहाँ आप नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे कि सिलेंड्रिकल होते हैं शेप में और कलरलेस या वाइट होते हैं। जनरली स्टिकी होते हैं एग्स, जिससे कि जिस भी चीज़ में, जिस भी स्टोर्ड ग्रेन में ये प्रेजेंट होते हैं, वहाँ पर फ्लो जो फ्लावर होता है या फिर ग्रेन्स होते हैं वो इसके आसपास चिप चिपक जाते हैं, या फिर जिस कंटेनर में इनको रखा जाता है उसकी वॉल्स पर भी ये चिपक जाती हैं स्टेजेस जो एग्स होते हैं इसके। लार्वे येलोइश वाइट होते हैं, स्लेंडर होते हैं, कई सारे सेगमेंट्स होते हैं इनकी बॉडी में और सिलेंड्रिकल होते हैं ये segments and they are covered with fine hairs.
इनका हेड, लार्वे का हेड पेल ब्राउन होता है और लास्ट सेगमेंट एब्डोमेन का वो उस पर दो ऊपर की ओर मुड़ी हुई पॉइंटेड स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं लार्वे पर। प्यूपा कोकून में नहीं रहता है, ये येलोइश वाइट होता है कलर में और धीरे धीरे लेटर स्टेजेस में ये ब्राउन कलर का हो जाता है। ये आप देख सकते हैं फिगर यहाँ पे मैंने बताया था ट्रांसपेरेंट या बहुत लाइट कलर के, पेल येलो कलर के इसके एग्स होते हैं। ये larva yellow coloured, pupa is either white coloured और yellowish in colour. Later stage में ये येलोइश हो जाता है और adult you can see dark brown colour का होता है या रेडिश ब्राउन कह सकते हैं हम इस कलर को। तो ये डिफरेंट स्टेजेस दिखा रखी हैं यहाँ पर Tribolium कैस्टेनियम की। अब हम लाइफ साइकिल पढ़ेंगे। तो Tribolium की फीमेल होती है, मतलब सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म पाया जाता है। There are males and different males and females. तो फीमेल्स 300 टू 400 एग्स ले करती हैं और इनका कुल लाइफ स्पैन ही टोटल 5 टू 8 मंथ्स का है, तो उसमें उस पीरियड में ये 300 टू 400 एग्स ले करती हैं। अप्रॉक्सीमेटली 35 डिग्री सेल्सियस जो कि ऑप्टिमम टेम्परेचर है इस पर्टिकुलर स्पीशीज़ के लिए, और जिसमें 60 टू 80% ह्यूमिडिटी अगर हो तो एग्स अप्रॉक्सीमेटली 3 डेज़ में जो डेवलपमेंट टाइम होता है एग्स का या मैच्योरिटी टाइम है that is 3 days. Larvae को मैच्योर होने के लिए 16 डेज़ चाहिए और प्यूपे डेवलप होने के लिए 5 डेज़ का टाइम चाहिए, जब टेम्परेचर 35 डिग्री सेल्सियस हो और ह्यूमिडिटी 60 टू 80% हो। अब दोनों ही लार्वल और प्यूपल स्टेजेस ग्रेन्स को, क्योंकि स्टोर्ड ग्रेन पेस्ट है तो ये ग्रेन्स को एक्सेसिव डैमेज पहुंचाती हैं और ये डैमेज आइदर फिजिकली, मतलब वो ग्रेन्स को खाने लग जाती हैं उससे होता है, या फिर किसी दूसरे पेस्ट के एक्शन से भी हो सकता है डैमेज। एडल्ट्स बहुत ही क्विक होते हैं, बहुत जल्दी चलने वाले होते हैं, तो ये जैसे ही इनको, चाहे वो जिस कंटेनर में इनको रखा गया है या बाहर अगर हम इनको देख रहे हैं तो इनको जैसे ही डिस्टर्ब करते हैं तो ये क्विकली छुपने के लिए जगह ढूंढ लेते हैं कहीं ना कहीं और जल्दी से मूव करते हैं। इनको हम ग्रेन्स के अगर स्टोर्ड ग्रेन को या ग्रेन स्टोरेज करा हुआ है आपने कहीं पे ग्रेन्स को, तो उन कंटेनर्स में आप इनको सरफेस पर भी या फिर बहुत डीप मतलब जो स्टोरेज जो है उसमें डीप डीपर पार्ट में भी आप इनको देख सकते हैं। एडल्ट्स शॉर्ट डिस्टेंस की फ्लाइट भी लेते हैं इस पर्टिकुलर स्पीशीज़ में।
अब देखिए कि पेस्ट की डिस्ट्रक्टिव स्टेज कौन सी है। तो Tribolium castaneum में एडल्ट और लार्वा दोनों ही जो भी स्टोर्ड ग्रेन्स हैं या सीरियल्स हैं, उनका जो इंटरनल पार्ट है, जर्म मीन्स द जर्म्स, जो जर्म होता है सीरियल का, उसके सेंट्रल पार्ट जो होता है उसको ये, उस पर ये फीड करते हैं एडल्ट और लार्वा। होस्ट जो है इन रेड फ्लावर बीटल के वो बहुत सारे हो सकते हैं, जिनमें से ये मेजरली मक्का मेज़ होती है उस पर, या ग्राउंडनट या oats, Brazil nut, barley, walnuts, lentil, rice, beans, peas, almond, rye, sorghum, wheat, इतने सारे नाम लिखे हुए हैं, इन सब पे ये पेस्ट हो सकते हैं। तो ये एक wide variety of dried stored products पर फीड करता है Tribolium adult and larval stages. अब जिस प्लांट पार्ट को अफेक्ट करता है Tribolium, उनमें फ्रूट्स होते हैं, पॉड्स हैं, सीड्स हैं, ग्रेन्स हैं और प्लांट के वेजिटेटिव ऑर्गन्स या वेजिटेटिव पार्ट्स हैं, उनको भी अफेक्ट करता है ये। अब डैमेज के सिम्टम्स क्या होते हैं? जब भी Tribolium castaneum किसी स्टोर्ड ग्रेन प्रोडक्ट पर या स्टोर्ड ग्रेन पर पेस्ट होता है तो ये सीड्स और ग्रेन्स दोनों को नुकसान पहुंचाता है और पर्टिकुलरली सीड्स को ये अंदर की तरफ से फीड करता है, सीड्स पर अंदर की तरफ से खाना शुरू करता है। साथ ही साथ क्योंकि ये ग्रेन के अंदर या स्टोर्ड किसी कंटेनर में होता है तो वहाँ पर इसकी फीसीज भी होती हैं, उनसे ये फीसीज पास करता है, वो भी ग्रेन्स को कंटेमिनेट कर देती हैं, ख़राब कर देती हैं। और उसके अलावा जब ये ऐसे एनवायरनमेंट में रहता है जहाँ पर फीसीज भी हैं या पर्टिकुलर डिग्री ऑफ मॉइस्चर भी हो वहाँ पे, तो ये मोल्ड के डेवलपमेंट को, फंगल डेवलपमेंट को भी प्रमोट करता है। तो अल्टीमेटली जिस पर्टिकुलर ग्रेन्स में या जिस पर्टिकुलर स्टोरेज में ये रहते हैं, उस जगह पर ये उस ग्रेन को, उस पर्टिकुलर स्टोरेज को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, डैमेज कर देते हैं और वो एडिबल नहीं होते हैं। इसीलिए ये एक बहुत ही डिस्ट्रक्टिव पेस्ट माना जाता है, इंसेक्ट पेस्ट माना जाता है। Okay, so this finishes with the life cycle of Tribolium castaneum. आप इसको बार-बार देखिए और वीडियो को और इसको समझने की, इसकी लाइफ साइकिल को ड्रॉ करिए, जिससे कि आपको you keep remembering it and recollect it at the time of exams. Thank you so much.